Everyone, I welcome all of you in this vocab series based on NCERT books class 6 to 10th. इस सेशन की पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और टेलीग्राम का लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा।
Uh, hey, hi everyone. In this session, we are going to discuss 10 words. Uh, so let's start. First word is
Superior,
okay. First word is superior. Superior का मतलब होता है uh, जब आपकी uh, कोई भी आपके कंपैरिजन में आपसे ऊपर है, like post wise, if you are a TGT teacher and other person in front of you is a PGT teacher, so ये सुपीरियरिटी होती है पोस्ट वाइज। सो इसी को हम बोलते हैं सुपीरियर। और इसका अपोजिट होता है इन्फीरियर। इन्फीरियर मीन्स आपसे उस लो कैटेगरी में उस पर्सन का होना। Next word is okay, next word is famines.
famines,
Famines का मतलब होता है भूखमरी। जब किसी कंट्री में, किसी देश में आ, खाने की कमी हो जाए, भोजन की कमी हो जाए, उस सिचुएशन को हम फेमाइंस बोलते हैं। और आप बताइएगा ये हमारी कौन सी नेबर कंट्री में एक बार आई थी। Next question is okay, sorry, next word is
drought, drought,
drought. Drought का मतलब होता है uh, सूखा पड़ना। सूखा क्यों पड़ता है? जब बारिश की कमी होती है या फिर बारिश उतनी नहीं आती जितना रिक्वायरमेंट होती है, तो उस सिचुएशन को हम बोलते हैं कि इस क्षेत्र में ड्रोट पड़ी हुई है, मतलब सूखा पड़ना, उसको बोलते हैं ड्रोट। और ड्रोट मेनली कौन से स्टेट में पड़ सकता है वो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। Next word is okay, next word is influence.
influence,
आपने काफ़ी सुना होगा ही इज़ माई इन्फ्लुएंसर, मतलब uh, कि uh, ये पर्सन मेरे को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है। मेनली इन्फ्लुएंस जो है एक पॉजिटिव वर्ड है। इन्फ्लुएंस का मतलब होता है आ, कोई पर्सन आपको पॉजिटिव वे में आपको प्रभावित करता है कि हाँ, if he can do then I can also do. So next word is okay, ये वर्ड काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है।
goods,
गुड्स, आपको एक डिफ्रेंशिएट पता होना चाहिए। हम बोलते हैं he is a very good boy, she is a very good girl, और एक होता है गुड्स, तो दोनों में डिफरेंस होता है। सिर्फ एस का ही चेंज हुआ है लेकिन डिफरेंस बहुत बड़ा है। गुड का मतलब होता है अच्छा और गुड्स का मतलब होता है सामान। जैसे कि हम बोल सकते हैं कि ग्रोसरी गुड्स, किचन का जो सामान होता है उसको हम ग्रोसरी गुड्स के नाम से बोल सकते हैं। तो आपको ये डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए। Next word is Sonakshi.
significant,
Okay, significant का मतलब होता है समथिंग विच इज़ इम्पोर्टेंट, जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है उसको हम सिग्निफिकेंट बोलते हैं। और इसका हम सिनोनिम ले सकते हैं important. Next word is Okay, massacre, इसकी स्पेलिंग काफ़ी पूछी जाती है कि इन चार ऑप्शंस में से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, और इसकी स्पेलिंग एक बार आपको सोनाक्षी जी बताएंगी क्या है।
massacre, M A S S A C R E.
Okay, आपने सुन लिया, M A double S A C R E. So जो मैं क्वेश्चन बता रही हूँ ना, अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग बता रही हूँ। सो आपको वो मेंशन याद रखने की हाँ ये आ सकता है, मतलब आ सकता है, ये स्पेलिंग में ही पूछा जाएगा। और इसका मासेकर हमने बता दिया क्या होता है। ये होता है जब मास किलिंग होती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा जनसंख्या में जब लोगों को मारा जाता है तो उसको हम मास मैसेकर बोलते हैं। और आपने इसका एग्जाम्पल सुना होगा जलियांवाला बाग मैसेकर, ये कब हुआ था? And if you don't know तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं लास्ट में आपको बताने वाली हूँ ये कब हुआ था। Next word is Okay, tease काफ़ी सिंपल वर्ड है, T E A S E, tease मतलब चिढ़ाना, किसी को चिढ़ाते हैं तो उसको हम टीज बोल देते हैं।
Tease.
Next word is
Prejudice.
okay, next word is prejudice. Prejudice क्या होता है? जब हम किसी को नेगेटिव वे में जज करते हैं तो उसको हम प्रीजुडिस बोलते हैं। So prejudice means to जज someone in a negative way. Next word is okay, next word is console.
Console.
Console का मतलब होता है, ये हमारा लास्ट वर्ड है, कंसोल मीन्स किसी को सांत्वना देना उसकी नेगेटिव सिचुएशन में। Like if you have failed in some examination, आप किसी भी एग्जाम में फेल हुए हैं तो आपको आपके पेरेंट्स कंसोल करेंगे कि डोंट, uh, uh, निराश मत बैठिए, नेक्स्ट एग्जाम आपका क्लियर होने वाला है। सो कंसोल का मतलब होता है किसी को सांत्वना देना, उसको उसके दुख से निकलने के लिए उसकी हेल्प करना। So these are today's top ten words. और जैसा कि मैंने क्वेश्चन पूछा था कि जलियांवाला बाग मैसेकर कब हुआ था, सो ये हुआ था thirteenth of April nineteen nineteen. Thank you, have a good day.
Do like, share and subscribe our channel Let's Dream Together.